तुम्हें पता है कि कोई भी आदत या कोई भी भावना तुम पर कैसे हावी हो जाती है या तुम्हारा खुद का सरीर तुम पर कैसे हावी हो जाता है? आज इसी के बारे में बताने वाला हूँ कुछ टाइम पहले मैं मत्हुरा व्रंदा बन गया था वहाँ मैंने लगभग 40-50 किलो मीटर पैदल यात्रा की और वहाँ काफे मंदिरों पर घुमा और वहाँ मैंने ये जाना कि हमारा सरीर कैसे हमारे व्रुद रहता ही है तो एक भाई ने मुझे वाटसप पर कहा था कि पर भाई इस सरीर के बारे में बताओ कि ये सरीर क्या है और हम क्या है तो ध्यान से समझो, कोई भी भावना, मान कर जो लो, तुम कमरे में लेटे हो, अकेले, और तुम्हारे मन में एक विचार आया, एक खयाल आया, तुम्हारे सरीर में कुछ कैमिकल रियक्शन हुए, जिसकी वजह से तुम्हें किसी प्रकार की फीलिंग उठी, अब वो किसी भ चलते हैं, जब हम बेहोस होकर ये भूल जाते हैं कि वो हम नहीं है, वो हम से अलग है, यानि ये भावनाए, ये फीलिंग्स और ये सरीर हम नहीं है, ये कैसे पता चल रहा है कि ये सरीर हम नहीं है, तुम यहाँ वीडियो तो देख रहे हो, पर वीडियो देखने के साथ सा जो मैं कैसे कर दो सकते हो कि कोई यानि तुमम है तै कर सकते हो कि सरीर मेरा यह सब कर वाया है यानि कुछ है जो सढ़यर जो इस सरीर पर पूरी तरह से नजर रख सकता है जो बता सकता है कि ये सरीर अभी ये कर रहा है वो कर रहा है एक कुटा कभी नहीं बता सकता कि मैं क्या कर रहा हूं उसका मन जैसा कहेगा वो करता जा रहा है और उसे लग रहा है वो मैं हूं लेकिन हम इंसानों में ये चीज नहीं है और यही हमें सबसे खास बनाती है कि हम इस सरीर से उपपर उठ सकते हैं तुम्हारी कोई भावना, कोई फीलिंग अगर तुम्हारे अंदर आती है मैं ये नहीं कह रहा कि तुम सेक्स ना करो, वासना में नहीं जाओ, नहीं जो चीज तुम पर हावी हो रही है, ज्यादा मैं उस चीज के बात कर रहा हूँ अगर तुम्हें इस चीज से आगे जाना है तो तुम्हें ये समझना होगा ये देखना होगा कि वो चीज मुझे पर तभी हावी होगी जब मैं अपने आपको उससे जोड लूँगा कोई चीज तुम पर तभी हावी होती है जब तुम उसमें खुद को जोड लेते हो और यहीं हम सब करते हैं और यही अध्यात में बताता है कि जिस चीज से तुम खुद को जोड लोगे वही तुम्हारे दुख का कारण बन जाएगा वो कुछ भी हो सकता है संसार में कुछ भी चाहे तुम्हें खुशी के टाइम ये लगे ना कि ऐसा नहीं होता लेकिन एक समय के बाद तुम्हें पस्तावा होने लगता है कि ये चीज मुझे बरवात कर रही है जो कभी पहले खुशी देती थी क्योंकि खुशी में हम अपने आपको उससे जोड लेते हैं और फिर वो खुशी दुख में बदल जाती है क्योंकि जब हम किसी चीज को खुशी जोड लेते हैं तो वो लगती है कि वो हम ही तो है और इसी में हम पूरा जीवन बिता रहे और बिता चुके हैं बहुत लोग जब कोई भी भावना उठती है तुम्हारे अंदर फीलिंग किसी भी तरह की क्योंकि अगर इस सरीर को मैं बना लूँगा तो फिर तो मैं सिर्फ दो तीनी काम करूंगा पहला कमाना बच्चे पैदा करना और बस बात खतम और अपने सरीर को चलाने के लिए जिसको चीरफाड करना हो खाओ पीओ जो कुछ करना हो सो करो जीवर के करो फिर तो बस यही जीवन जीओगे लेकिन इंसान ऐसा नहीं करता और नाहिर तुम्हें करना है ऐसा अगर ऐसा करोगे तो हम लोग जानवड से उपड़ नहीं है और फिर कभी अपनी वृत्यू से उपड़ नहीं उठपाओगे तो उठोगे कैसे ? वो यह जानकर कि तुम वो वो जो तुम समझ रहे और समझ बैठे हो लेकिन ध्यान रखना सुरवात तुम्हें ये बहुत मुश्किल पढ़ने वाला है तुम्हें जब अकेले में खुद को देखोगे और खुद की वृत्यों को उठता हुआ देखोगे और खुद के सरीर के जो केमिकल है जब वो तिल म लाएंगे तुम ये जान भी नहीं पाओगे ये वासना और ये इर्षा ये गुस्था ये डर ये सब किसका है तुम्हें लगेगा ये सब मेरा है मुझे उठा है और यहीं इंसान मार खा जाता है और इसी के लिए अध्यात्म की सुरवात होती है और यहीं बात गौदम अब इस वीडियो के बाद तुम यही करोगे कि यह वासना मेरी नहीं है इसमें मुझे मिलना नहीं है यह तो सरीर की वासना है है ना यह चीज करोगे तुम लेकिन जैसे ही तुमारे बीच कहीं खुशी का माहूल होगा या तुम किसी खुशी के सिच्वेसन में पहुंच नहीं असल में गहरा आनंद ही वही ले पाता है जो अपने आपको खुशी से पूरी तरह से नहीं जोड़ता क्योंकि वह खुशी भी सत्य नहीं है सब कुछ बदल जाता है सब कुछ इस दुनिया में परिवर्टित होता रहता है हर किसी में बदलाव होता रहता है आज वास चीज बदलेगी जब तुम यह समझ जाते हो कि यह जो खुशी आज मेरे सामने हो रही है यह भी वह नहीं हैं जिसको नहीं समझ रहा हूं कि यह मैं है क्योंकि चीज से हम खुद को जोड़े यह जोड़ाय देना उड़्य को तफिर उन मिलेंगी जो ट मिलेगा और बेकार रिस्ते मिलेंगे जो लगेंगे तुम्हें सच तो जैसे ही उसमें बदलाव होगा तुम तूटोगे बिखरोगे वो तुम्हें जहाँ चाहे वहां बहा कर ले जाएंगे समझ पा रही हो मेरी बात को हम शरीर नहीं है हम वो भावनाई नहीं है जो मन में उठ रही है हम उनसे बहुत अलग है कुट्टे में भावना उठती है कि अब सेक्स करना है अब इसकी तरफ आकरशित होना है कुट्टे में इभावना उठ सकती है कि मुझे मास खाना है अड़ी चबानी है लेकिन इनसान इन सब को अपने अंदर उठते हुए देख भी सकता है और उसका देखना ही बतलाता है कि वो वो नहीं है जिसे वो मैं समझ रहा है समझ पार है वो बात थोड़ी सी गहरी है पर समझदार इनसान गहराई से समझ गए होंगे कि मैं कहना क्या चाहता हूं जब भी खुद की अंदर कोई भी प्रकार की वरत्ती ये वासना ये कुछ भी उठता है या तुम कहीं भी अपने आपको बेहोश महसूस करते हो कि यहां तो मेरा वस चली नहीं रहा तभी अपने आपको यह समझ और सतर कर देना के यह जो हो रहा है वो मैं नहीं हूं वो सब सरीर का है और अगर मैं सरीर के हिसाब से चलता रहा तो कभी वो जीवन नहीं जीपाऊंगा जिसके लिए मैं जन्म लिया हूं हम इंसानों में यही सबस स्टम क्रिश्न कहते हैं या कहलो सत्य यह बहुत कारगर तरीका है और यहीद्धात्म की सुर्वात भी है जो तुम्हें इस संसार में कुछ भी दिख रहा है कुछ भी वो तुम नहीं हो उससे खुद को जोड मतलेना और यह बात भी ध्यान राखना के जो आज दिख रहा है व भी खत्म हो जाएगा वह भी मिट जाएगा विलूप्त हो जाएगा भावना है तो केमिकल आज रियक्शन हुए है कल को वह थंडे पड़ जाएंगे तो आज है कल नहीं किसी चीज की तरफ आकर से तो पता चली आज आकर से तो कल पता चली वह खरिद लिए और इसके बाद आ नहीं है कि तुम सरीर को स्वस्त नहीं रखोगे तुम सरीर को बहतर एक्सराइज बहतर खाना और बहतर इसके लिए जीवन है वो नहीं दोगी नहीं तुम सरीर नहीं हो लेकिन सरीर तुम्हारा साधन है सरीर तुम्हारा वो साधन है जैसे हम गाड़ी को चलाते हैं कुल सही रखोगे तभी अपने आपको उस लक्षे तक पहुंचा पाऊगे जिस लक्षे के लिए तुम स्वरीर को जिन्दा अगर तुम स्वरीर को बीमार और जो जो चीजे ज़रूरी है वह नहीं दे रहे हो स्वस्थ नहीं रख रहे नियमित रूप से सब कुछ नहीं कर र लगाया कि अपने आपको मजबूत बनाओ वो मजबूती उस शरीर की बात कर रहे थे इस चीज पर ध्यान दिया क्योंकि शरीर जब तक स्वस्त नहीं है जब तक सरीर एक बहतर कार नहीं है तो मंजल तक कैसे पहुचोंगे पर ये बात ध्यान आपको इतनी जो बाते बताई अब मतलाब यह नहीं है कि अगर आप चसी भी तरीके से किसी भी इंसान ये किसी भी वरत्ती के तरफ आकर्षित हो तो अपने आपको गिलानी और अपने आपको दोस्त देने लगो नहीं शरीर का काम है उनके तरफ आकर्षित होना और उनके तरफ आगे बढ़ना पर तुम्हारा काम है ये समझना कि शरीर तो ये सब करेगा और सरीर के लिए जो महतोकून काम है उनमें मैं सरीर का सहयोग करूँगा लेकिन मैं सरीर नहीं करूँगा बस ये सिंपल सी बात तुम्हें समझने हैं हम सरीर से अलग हैं हमारे अंदर वो शमता है कि हम अपने सरीर से भी उपर उड़ सकते हैं और उसका उधारन आप देखी स कितने महापूरस हैं जो अपने सरीर से भी बहुत आगे चले गए और जब तुम ऐसा कड़ते हो तब असल में तुम असली जीवन जीते हो तब साथी चुनते हो बहतर सेक्स भी करते हो बहतर जीवन भी जीते हो बहतर खुशियों भी पाते हो लेकिन उनके होते नहीं, फिर तुम द्रिष्टा बन जाते हैं, और इसको बहुत लोगों ने कहा है, ओशो, आचारे परसांद, ना जाने कितने लोगों ने, गोतम बुद्ध ने भी यही बात कही है, और वाके में द्रिष्टा ही जिन्दकी का आनन्द लेता है, अगर वो सम कर्वों ने की जिन्दकी कालarius के अधर्गा ही